सेजी, सेजी, ए, ए, यू, यू, रव, रव, सेजी, ए, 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 यू, उ, उ, रव, को रव Hey guys, welcome to my channel again, आप सब लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने रव के channel पे उमीद करता हूँ कि आप सब लोग अपने घर पे होंगे या फिर अपने काम पे होंगे, college पे होंगे या girlfriend के साथ होंगे या boyfriend के साथ होंगे जहां पे भी होंगे एकदम safe होंगे और vaccinated होंगे क्योंकि vaccine लेना बहुत जरूरी है जिन्होंने नहीं लिया है प्लीज जल्दी जल् करने वाला हूँ मैं रियक्त करने वाला हूँ अपने best friend की pictures पे जो कि मोहीना है हमारी मो हमारी प्यारी मो और हर्शित है हमारा हर्शू फ्रॉम जैपूर एंड उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगेगा और बहुत पुरानी-पुरानी pictures मैंने निका करता है तुम लोग मेरी बेज़िती कर देना वैसे क्या कम करते अभी तो आज हम करने वाले हैं reacting to my best friend pictures and बहुत युनिक और अच्छा वीडियो होने वाला मैं उमीद करता हूँ लेकिन उससे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ एक बहुती common problem के बारे में बहुत सारे messages आत है कि मैं थोड़ा लेट सोता हूँ और लेट उटता हूँ उसके बावजूद डाक सिर्कल्स नहीं आते हैं और लोग पूछते हैं इसा कैसे हो सकता है आप अपनी आई की केर के लिए क्या करते हो सो उसके लिए बहुत अमेजिंग प्रोड़क्त है कुछ लोगों को बहुत जल्दी पॉफिनेस आने लगती है टाइडनेस आने लगती है डाक सिर्कल्स आने लगते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा सॉल्यूशन है तो प्लीज वॉच इसको यूज करना बहुत ही आसान है ट्यूब को हलका सा प्रेस कीजे और इस जल को अपने आइस के कीजे इसके बाद ट्यूब पे दिये गए एक बटन को आउन कीजे और धीरे धीरे अपने आइस के अराउंड मसाज कीजे एंड ट्रस्ट में गाइस यूविल फिल सो रिलेक्स्ट और रिफ्रेस्ट इसके यूज के इंस्टेंटली बाद आप एकदम फ्रेश फील करेंगे और आपकी आइस को डीपफ करने में आपकी हल्प करता है और साथी साथ आपके ऊवर अल्ड ब्लड सर्कूलेशन को भी इंप्रूव करता है इसके कुछ की इंग्रेडिन्स हैं विटामिन सी, गोटु कोला, नियर सिनमाइट और हाइलोरॉनिक एसिट इसमें जो विटामिन सी और गोटु कोला है वो आपको संडेमेज से बचाते हैं कोलेजन को बूस्ट करते हैं, अंडर आइस को रिजुविनेट करते हैं और आपको देते हैं एकदम फ्रेश अपेरेंस और नियर सिनमाइट आपकी अंडर आइस को ब्राइट करता है, एजिंग को प्रिवेंट करता है और आपके स्किन के टेक्च्चर को भी इंप्रूव क एक एक इसके साथ आपको मिलता है एक इलेक्रिक मसाजर यानिक आपको जादा कुछ करने की ज़रूद नहीं है यह अपने आप आपकी आइस की मसाज कर देगा एंड इस क्रीम के रेगुलर यूज के बाद आप देखेंगे कि आपकी जो पफिनेस है वो रिडियूस हो गई है जो डाक सर्कल्स है वो कम हो गए है और यह क्रीम आपकी स्किन को डीपली मौशराइस कर देगी और सात ही साथ आपकी अंडर आइस को इल्लिमनेट भी करेगी And guys, MAMA EARTH is all about goodness inside and this goodness just doesn't lie in their products but also in the values that they stand for इसलिए उनकी तरफ से एक initiative चल रहा है जिसका नाम है Plant Goodness Initiative यानि कि जब भी आप MAMA EARTH से कोई प्रोड़क्त करीदेंगे ते विलिंक यूर ओडर on a website to a tree that they plant and they're aiming to plant 1 million trees by 2025 यानि कि आपको यह products तो मिलेंगे अच्छे और साथ ही साथ एटमासफेर के लिए environment के लिए आप बहुत कुछ अच्छा करेंगे And guys, MAMA EARTH is plastic positive वह उतना plastic यूज नहीं करते हैं जितना वह recycle कर देते हैं वह every month 120 empty plastic को recycle करते हैं Wow, that is huge! All MAMA EARTH products are chemical free and are made up of natural ingredients And guys, MAMA EARTH के सारे products आपको मिल जाएंगे Amazon पे, Flipkart पे, NICA पे, MAMA EARTH के official website और official app पे Yes, their official app भी launch हो चुकी है जो आपको मिल जाएगी Android पे और iOS पे आप लोग डाउनलोड कर लीजेगा और वहाँ पे भी आपको मिलेंगे बहुत सारे discounts and deals और आप भूलेगा मत अगर आप MAMA EARTH के official website है और official app से शॉपिंग करें तो मेरा code ज़रूर यूज़ करिएगा जो की है Gaurav 2021 जिससे आपको मिलेगा 20% का discount और सारे link description पे है So go check it out So यह था वो amazing product and मैं personally चाहता हूं कि आप लोग इसको यूज़ कीजे और magic को feel कीजे and उमीद करता हूं आप magic को feel करेंगे So अब आते हैं आज के मुद्दे पे हमारे लिए पहली picture लाई चाहे Okay so यह picture है हर्षित की and यार इसमें इसका वेट काफी बढ़ गया क्योंकि मैं जब हर्षित को जानता था एकदम पतला सा था and अब इसका वेट काफी बढ़ गया है शादी के बाद अकसर लोगों का बढ़ जाता है लेकिन इसादी से पहले की picture है and हम दोनों साथ मी मोटे हुए थे मैं भी इसके साथ मी मोटा हुआ था मैं भी 75 kg तक गया था लेकिन उसके बाद में जब मैंने डिसाइड किया कि मुझ जीप की डाड़ी आ रही है लंबी चौड़ी विदाउट एनी गुरूमिंग सिर्फ बढ़ाता है कुछ ध्यान व्यान नहीं देता है एकदम जो मैंने बोला था स्टाटिंग में धक्कन लग रहा है और मुझे लग रहा है यह फोन पर बात कर रहा है अकांशा से जो इसकी रहा है और उसको बोल रहा है भाई मैं तुमसे शादी करूंगा बहुत प्यार से बोल रहा है लेकिन अंदर से ओंधर फील ने कर रहा है इसकी आंकों में तुम देख सकते हो वह खौफ वह दर्द वह इमोशन नहीं है वह प्यार भषा वह नहीं है अम रिली शॉरी और झाल जाओ यार क्या हुलिया बना के रखाए ठकटर लग रहाए तो चलो आप चलते हमारी सेकिंड पिच्चा की तरफ So, यह पिच्चर है हमारी प्यारी MO की मज्चे आद है जब… Mohina निए फोटो शूट कर आय zaten तो मुझे दिखा आता कौन सी अ hetी वह ओंसी funky मच्च करण है नje तो मैंने बोला था ये कर दो वो कर दो लेकिन तब मैंने नहीं बोला आज मैं बहुळ देता हू गई थी और इसके friends इसको धुका देके वहां से बाहर निकल गए जंगल में और यह वहां रह गई है और ऐसा लग रहा है इनको उत जंगल में रहते-रहते काफी time हो गया है कुछ 10-20 साल बीच चुके हैं इनके जो यह कपड़े पहन के गई थी वह एक्चुली यलो थे लेकिन पौदो पेड़ में सोते-सोते वहीं पर सब कुछ करते पौदे और पत्ते खाते-खाते इनकी ड्रस का कलर भी ग्रीन हो गया यह एकदम मर्ज होगी है ऐसा लग रहा है यह क्रो आप रहा है अपना साथ जिन्देगी बरqua है ने कि या अपको समाल ने के लिए और भी बहुत सारी लोग है बुरा है अब चलते हैं हमारी अगली बिच्चर की तरफ और यह जो पिच्चर है यह हमारे हर स्चहान की ह्या हमारे हर्षू की है और यह जो attitude में ऐसे खड़ा है, बिल्कुल पोस्ट देरा, इसको ऐसा लग रहा है, कि यह ही इकलोता Tom Cruise है, he's the sensational celebrity of Instagram, इसको Instagrammer of the decade का अवार्ड मिल गया है, लेकिन यह एक नंबर का कार्टून लग रहा है, भाई हर्चित, तुम ऐसे लग रहे हो, जैसे डोरे मोन के पापा हो यह जो टोपी तुमने पहनी है, वो मेरी है, यह जो चश्मा तुमने पहना है, वो मेरा है, यह जो टी-शेट तुमने पहनी है, वो मेरी है, वाई, क्या कर रहे हो यार, बहुती फणी है, एकदम कार्टून पिच्चर है, and I think यह सबसे अजीब पिच्चर है, हर्षित की, and मुझे बहुत बुरा लग रहा है क्योंकि यह पिच्चर मैंने ही क्लिक की थी हम लोगे कैफे में गए थे शूट करने के लिए फूट चैलेंज था हर्शित के चैनल के लिए और तब मैंने भी पिच्चर क्लिक की थी तो इसको भी जोश चड़ा इसको लगता है कि भाई हम भ को बहुत जल्द और आप लोगों के लिए एक बहुत अमेजिंग सा सर्प्राइज भी है अगले कुछ दिनों में या फिर सेप्टेंबर एंग तक आपको मिल जाएगा अगर वो सर्प्राइज कर पाएंगे तो आपको मिलेगा बहुत ही अमेजिंग गिफ्ट मेरी तरफ से जो की पका मिलेगा डोंट वरी मजाक नहीं कर रहा हूं चैनल मजाक का है लेकिन ये मजाक नहीं है आप लोग गैस करिए कि वो सर्प्राइज क्या होने वाला है नीचे कमेंट करिए और जो सही जवाब होगा तीन चाल लोगों को मैं सेलेक करूंगा और कुछ अपनी तरफ है वो देहरदून चली गई और में मुंबाई रह गया हूं तो इसको मैच करना बहुत मुश्किल है तो बैक तो पिच्चर ये काफी परिशान है क्योंकि ये रव से काफी दूर जा चुकी है लेकिन एक चीज इस पिच्चर की मुझे बहुत अच्छी लगी इनका टैटू अच्छी में पामाल का लग सकती है अच्छी बाट म हम परिशेती ये एरिग धर कंषिक फीले का है तो में मुझे अपना गाल का जाए परिवल रहूंकि आप्छी ये तो एक प्रिवाल्स ह observed is i mean the that active on Instagram these days I think you are enjoying your life and यही हम सब लुक चाहते हैं कि आप एक्दम खुश रहो मस्ती करो अपनी जिंदगी अच्छी से चीऊ हम भी जी रहे है यार and बोट जल्दी हम लोग मिलने वाले I hope बोट जल्दी हम लोग मिलने and so back to the picture this is an amazing picture I think यह आपकी DP होनी चही है यह कुछ अच्छा पिच्चर देखने को मिला हमें इस वीडियो में so kudos kudos यह नया वर्ट सी काई बनेगा kudos kudos to this picture wow next picture so guys यह है हमारी आज के आखरी पिच्चर और यह पिच्चर मेरी परसनल फेवरेट है क्योंकि इसमें मेरे दो खास साथी मेरे best friends एक साथ है और ऐसी बहुत कम पिच्चर होती हैं जिसमें सिर्फ यह दोनों होते हैं क्योंकि मैं बीच न बीच में टांग अडा के गुसी जाता हूं लेकिन यह फाइनली एक ऐसी पिच्चर है के ह़शिट ड्राइब कर रहाता मैं नहीं कर रहा था मैरा हमसे इंजोई कर रहा था एंड हम उनके लेडी संगीत में परफॉर्म करने वाले थे डेसी बाइव सॉंग पे लेकिन हम नहीं कर पाये थे क्योंकि हम लेट हो गये ते और अर। सो गए थे वहां पहुचके और संगीत चार पांच बजे का था हम उठे थे साथ आट बजे और हमने बुला चलो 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 चल रहा होगा जब हम गए तो वहां क्लीनिंग चल रही थी सब कुछ हो चुका था इस वज़े से मोहीना काफी नाराज हुई थी बहुत फेरे हो रहे थे फेरे होने के बाद जो वह स्टेज था बहुती ग्रैंड स्टेज था वहां जाके हर्शित और मैंने दोनों ने कान पगड़के मोहीना को सौरी बोला था और तब जाके मोहीना मानी थी एं मैं जानता हूं बिलकुन नाराज होना बनता है हम लोग इतनी और घृष्ट के संगीत में तो नाचा था एंड वो वीडियो मैं जरूर पोष्ट करूंगा किने के अभी जैपूर जारों तो हर्शित से ले लूँगा हर्शित के संगीत में अच्छा से डांस किया सोलो परफॉर्म किया और फिर हर्शित को भी लेकर आया उपर लेकिन मो यह कंगार के तो यह किमांशन कर आई वोग आपर मंझां मैं पाया और नहीं बाइख संगीत में नीसां कर पाया था इंफेक्ट मैंने भाही की बारात में भी नहीं गया ता उसकीलक स्वरीय मैं लग से क्की बनाउगा क्योंकि बहुत इंट्रेस्टिंग हैं अलब रियल भ तो करें लेकिन असली दोस्त वही है जो सीधा बोल दे मैंने उनके मूँ पे तो छोड़ो मैंने पुरी दुनिया के सामने यूट्यूब पर बोल दिया जो जो मुझे लगता था ऐसा ही करो आप भी अपनी दोस्ती अगर आप निभाते हो अपने दोस्तों के साथ तो भाई शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट ज़रूर करेंगे, पहले एक दो घंटे में जो भी कमेंट्स आते हैं, मैं काफ यो को रिप्लाइ भी करता हूँ, इन हाट तो मैं सब को देता हूँ, क्योंकि दिल बाटने की आदत मेरी आज की नहीं, बहुत पुरानी है,